Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान पटवार भर्ती परीक्षा 2020 के सिलेबस के अनुसार दोस्तों मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपने पटवार के दोस्तों नौ मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज दोस्तों इसमें दसवां नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों अगर आपने पिछले अगर नौ मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको फोल्डर मिलेगा पटवार भर्ती मॉडल पेपर के नाम से, आपको वहाँ फोल्डर मिल जाएगा। तो आप वहाँ जाके जो पिछले नौ मॉडल पेपर हैं उनको ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। रोज़ाना मेरे साथ में चलते जाइए और रोज़ाना एक मॉडल पेपर का टेस्ट है वो आपको अवश्य देना है। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है और साथ ही में बेल आइकन को भी दबाना है ताकि नोटिफिकेशन है वो आपके पास में ऑटोमेटिक पहुंच जाए, और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न देखो, पहला प्रश्न है, निम्नलिखित जिलों का क्षेत्रफल की दृष्टि से अवरोही क्रम बताइए। तो दोस्तों अवरोही क्रम अपने को इसमें बताना है क्षेत्रफल की दृष्टि से। तो दोस्तों यहाँ पे चार जिले दिए गए हैं, चित्तौड़गढ़, नागौर, उदयपुर और टोंक, ठीक है। तो सबसे मेन चीज अपने को इसमें ये पता होना चाहिए कि कौन से जिले का कौन सा कितना क्षेत्रफल है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बताता हूं यहाँ पे, तो सबसे पहले चित्तौड़गढ़, ठीक है। चित्तौड़गढ़ का दोस्तों इसमें दस हजार आठ सौ छप्पन वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। उसके बाद में देखो नागौर, नागौर का है दोस्तों इसमें सत्रह हजार सात सौ अट्ठारह वर्ग किलोमीटर, ठीक है। उदयपुर का है दोस्तों तेरह हजार चार सौ उन्नीस वर्ग किलोमीटर और टोंक का है सात हजार एक सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर। तो दोस्तों इस प्रश्न का यहाँ पे अवरोही क्रम में पूछा है, ठीक है। अवरोही क्रम का मतलब क्या हो गया कि बड़े से छोटे की तरफ, यानी कि सबसे बड़ा इसमें कौन सा है, नागौर, फिर उदयपुर, फिर चित्तौड़गढ़, फिर टोंक। तो नागौर, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, टोंक, यानी कि दो तीन एक चार, दो तीन एक चार, बी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे चलते हैं। देखो राजस्थान के निम्न जिलों को पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम में व्यवस्थित करना है, यानी कि ये ये है, ठीक है। जैसे राजस्थान की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों मान लो कि ये राजस्थान का अपना नक्शा है, ठीक है, ये राजस्थान का अपना नक्शा है। अब इस तरफ, इस तरफ से चलना है और यूं चलना है, ठीक है। अब देखो पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम, यहाँ पे देखो बूंदी, अजमेर, उदयपुर, नागौर। तो सबसे पहले ही पहले दोस्तों अपने को इसमें क्या आएगा, सबसे ही पहले कौन सा जिला, तो सबसे पहले आएगा दोस्तों इसमें देखो पूर्व से पश्चिम की तरफ, सॉरी पूर्व से पश्चिम की तरफ, यानी कि यहाँ पे जो निशान है ये उल्टा हो जाएगा, ठीक है। कौन सा हो जाएगा, यूं हो जाएगा, पूर्व से पश्चिम की तरफ अपन चलने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। जैसे कि ठीक है, ये है, ठीक है, तो यूं चलेंगे इसमें दोस्तों, ठीक है, पूर्व से पश्चिम की तरफ। तो यहाँ पे सबसे पहले ही पहले आ जाएगा बूंदी, ठीक है, बूंदी एक नंबर पे, फिर उसके बाद में दोस्तों अजमेर ये आ जाएगा दो नंबर पे, फिर आ जाएगा दोस्तों तीन नंबर पे कौन सा, नागौर, और फिर चार नंबर पे उदयपुर। यानी कि इस क्रम में अपन को दोस्तों बताना है, इस क्रम में बढ़ते हुए, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है एक दो चार तीन, पूर्व से पश्चिम। मैंने आ, मैं आपको पहले क्या बता रहा था, पश्चिम के पूर्व की तरफ, ठीक है, लेकिन अब प्रश्न के अंदर क्या लिखा हुआ है देखो, पूर्व से पश्चिम की तरफ, तो यानी कि इधर से इधर चलना है अपने को। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अरावली की निम्न पर्वत चोटियों को उनकी ऊंचाई के आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए, यानी कि आरोही क्रम में अपने को व्यवस्थित करना है इन चोटियों को, यानी कि सबसे बड़ी फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, यानी कि यहाँ पे आरोही क्रम यानी कि सबसे छोटी कौन सी होगी, फिर उससे बड़ी कौन सी होगी, फिर उससे बड़ी कौन सी होगी, फिर उससे बड़ी। यानी कि दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इसमें बता देता हूं कि रघुनाथगढ़ है जिसकी ऊंचाई है वो दोस्तों 1055 मीटर है। फिर दोस्तों कुंभलगढ़, कुंभलगढ़ की है 1224 मीटर, फिर अचलगढ़ की है 1380 मीटर, और फिर है जरगा की कितनी 1431 मीटर। तो दोस्तों यहाँ पे रघुनाथगढ़, कुंभलगढ़ और कुंभलगढ़ के बाद में दोस्तों यहाँ पे ये अचलगढ़ है, ठीक है, अचलगढ़। तो बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं दोस्तों, चार नंबर प्रश्न, किस जिले में नेशनल वुड फॉसिल पार्क स्थित है, वह जिला है। तो दोस्तों कौन से जिले में नेशनल वुड फॉसिल पार्क स्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जैसलमेर में। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट पाँच नंबर प्रश्न है, इसमें देखो संरचनात्मक दृष्टि से राजस्थान के भौतिक स्वरूप, संरचनात्मक दृष्टि से राजस्थान के भौतिक स्वरूप भारत के निम्नलिखित में से किन उच्चावच प्रदेशों का हिस्सा है? तो किन उच्चावच प्रदेशों का हिस्सा है? तो वह है दोस्तों उत्तरी वृहत मैदान, प्रायद्वीपीय पठार। ए नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सिक्स नंबर प्रश्न है, उदयनाथ पर्वत राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों किस जिले में स्थित है? तो ये अलवर में है दोस्तों स्थित है। नेक्स्ट है, भारत में उपलब्ध निम्न परिस्थितियों में राजस्थान में सर्वाधिक रूप से उपलब्ध है। तो दोस्तों राजस्थान में सर्वाधिक रूप से आ, क्या उपलब्ध है? तो वो है वर्षा में बहुत अधिक विषमता, वर्षा में बहुत अधिक विषमता, यानी कि पश्चिमी रेगिस्तान में नाक के बराबर, और दोस्तों दक्षिणी रेगिस्तान सॉरी दक्षिणी राजस्थान में, ठीक है, इसके अंदर दोस्तों काफी ज्यादा वर्षा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन।
आगे देखिए, वह कौन सी प्रक्रिया है जिससे पश्चिमी राजस्थान की मिट्टियाँ अम्लीय व क्षारीय बन जाती है? यानी कि दोस्तों वह प्रक्रिया कौन सी है, तो वो प्रक्रिया का नाम है इसमें क्या, तो सीधा सा सिंपल सा राइट आंसर हो जाएगा इसमें नीचे से ऊपर की ओर केशिकाओं द्वारा रिसाव होना, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे देखो नदी जिसका जल बंगाल की खाड़ी में पहुंचता है वह है, यानी कि वह नदी जिसका जल है वो बंगाल की खाड़ी में पहुंचता है तो वो नदी है दोस्तों यहाँ पे चंबल, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, देखो कौन सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पे सुमेलित कौन सी नहीं है, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों एक तरफ नदी है दूसरी तरफ सहायक नदी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो साबरमती की जो सहायक नदी है वो दोस्तों मेसवा है, क्या हो जाएगा, मेसवा। तो यहाँ पे गंभीरी है वो गलत दे रखा है, यहाँ पे साबरमती होना चाहिए था दोस्तों, या फिर, अ, मेसवा यहाँ पे गलत दे रखा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर, बाकी तीन है वो इसमें सही है। आगे देखिए दोस्तों ग्यारह नंबर प्रश्न है, एशिया में चिनाई वाला सबसे ऊंचा बांध, यानी कि चढ़ाई वाला जो सबसे ऊंचा बांध है वो कौन सा है, तो वो है दोस्तों जाखम बांध, जिसकी ऊंचाई है वो दोस्तों इक्यासी मीटर है। कितनी, इक्यासी मीटर। तो इसका सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है बारह नंबर का प्रश्न है, कौन, सॉरी राजस्थान के कौन से जिलों में खस घास उत्पादित होती है, तो खस घास है ये दोस्तों, अ, सवाई माधोपुर भरतपुर टोंक में उत्पादित होती है। डी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। नेक्स्ट है आगे, मगरमच्छ की प्रजाति को संरक्षित करने के लिए कौन सा अभ्यारण्य है, मगरमच्छ को पर, मगरमच्छ की प्रजाति को संरक्षित करने के लिए कौन सा अभ्यारण्य है, तो वो है दोस्तों जवाहर सागर वन्य विहार अभ्यारण्य। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है चौदह नंबर का प्रश्न है, सर्वेक्षण मुख्यतः कितने प्रकार का होता है, तो दोस्तों सर्वेक्षण मुख्यतः कितने प्रकार का होता है, तो दो प्रकार का होता है। नेक्स्ट है, पटवारियों का निम्न में से कौन सा उत्तरदायित्व नहीं है, तो कौन सा उत्तरदायित्व नहीं है, तो वो है तहसीलदार पर नियंत्रण रखना। सी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। नेक्स्ट है सोलह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखो माध्यमिका नगरी किस जिले में स्थित है, तो ये दोस्तों चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है माध्यमिका नगरी। नेक्स्ट है सत्रह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखो निम्न में से कौन सा शासक शासक है वो जालोर के चौहान वंश से संबंधित था, तो जालोर के चौहान वंश से संबंधित कौन सा शासक था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है वत्सराज, ठीक है। देखो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, देखो देवराज का पुत्र वत्सराज गुर्जर प्रतिहार वंश का प्रतापी शासक हुआ था, जिसने मांडी वंश को तथा बंगाल के धर्मपाल को पराजित किया था। वत्सराज को दोस्तों रणहस्तिन भी कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ए नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट है आगे देखो 18 नंबर प्रश्न, रणथंभौर का युद्ध 1301 ईस्वी में निम्न में से किसके मध्य हुआ था? तो दोस्तों किसके मध्य हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सबको पता होना चाहिए दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी और राणा रतन सिंह के मध्य हुआ था। तो सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे दोस्तों देखो, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ सत्रह नंबर प्रश्न में कि जालोर के चौहान वंश से संबंधित, जालोर का चौहान वंश कौन था? तो ये कीर्तिपाल था दोस्तों जालोर का, ठीक है। तो इसका बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। वत्सराज है वो गुर्जर प्रतिहार वंश का था, यहाँ पे चौहान वंश का पूछा गया है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है देखो, तालाब ए शाही धौलपुर का निर्माण जहांगीर के किस मनसबदार ने करवाया था? तो ये करवाया था दोस्तों किसने? तो सलेह खान ने इसका निर्माण करवाया था तालाब ए शाही का। नेक्स्ट है बीस नंबर प्रश्न है, देखो प्रतिहार शिलालेखों में पदाधिकारियों का उल्लेख यह आता है। प्रतिहार शिलालेखों में पदाधिकारियों का उल्लेख यह आता है, तो क्या आता है? तो राजपुरुष। नेक्स्ट है, गोना रस्म किससे संबंधित है? तो गोना रस्म है ये दोस्तों विवाह से संबंधित है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर में अकबर ने जोधपुर किसको सुपुर्द किया था? तो बीकानेर का शासक था दोस्तों राय सिंह, राय सिंह को सुपुर्द किया था दोस्तों ये जोधपुर, ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, इसमें देखो सोलह बत्तीस और गोल, सोलह बत्तीस और गोल का संबंध किससे है? तो इनका जो संबंध है वो दोस्तों मेवाड़ राज्य के सामंतों की श्रेणियों से है। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान हरिजन सेवा संघ की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ चौंतीस में हुई, राजस्थान हरिजन सेवा संघ की। नेक्स्ट है 25 नंबर प्रश्न है, सुमेलित करें सूची फर्स्ट और सूची सेकंड यहाँ पे दे रखी है। तो सूची फर्स्ट में आंदोलन या घटनाएं और सूची सेकंड में आंदोलन वर्ष यहाँ पे दे रखे हैं, ठीक है। तो दोस्तों बिजोलिया किसान आंदोलन है ये उन्नीस सौ सत्तानवे में प्रारंभ, सॉरी अट्ठारह सौ सत्तानवे में प्रारंभ हुआ था, ठीक है। यहाँ पे जो डाबड़ा कांड है ये दोस्तों 1945 में प्रारंभ हुआ था, सॉरी दोबारा देखो, सीकर, सीकर में जो कांड हुआ था, जो आंदोलन हुई थी, जो घटना हुई थी, वो दोस्तों 1922 में हुई थी। कब हुई थी? 1922 में। और यहाँ पे जो डाबड़ा कांड है ये दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस में हुए, हुआ था। और जो चंडावल आंदोलन है ये दोस्तों 1945 में। तो दोबारा देखो, बिजोलिया किसान आंदोलन अठारह सौ सत्तानवे में प्रारंभ हुआ था, खत्म आप सभी को पता है कब हुआ था, तो उन्नीस सौ इकतालीस में खत्म हुआ था, चौवालीस वर्षों तक ये चला था। सीकर में जो आंदोलन हुआ था वो 1922 में हुआ था।
डाबड़ा में उन्नीस सौ सत्तालीस और चंडावल ये दोस्तों 1945 में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चार तीन दो एक, यानी कि ए नंबर का जो ऑप्शन है वो सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, महारी बरसालेरी मूमल हालेनी ए हालीजे रे देख, मारी बरसारेली मूमल हालिनी ए हालीजे रे देख नामक लोकगीत किस क्षेत्र का है? तो आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों ये कौन से क्षेत्र में गाया जाता है। तो इसका राइट आंसर है वो है दोस्तों जैसलमेर क्षेत्र है, ठीक है। ये जैसलमेर की राजकुमारी थी मूमल, तो उसका वर्णन किया गया है यहाँ पे, तो इसका सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, देखो चौतारा कामापाचा कौन सी लोकवाद्य परंपरा से जुड़े हैं? ठीक है, तो यहाँ पे कामायचा है, कामायचा येचा है, ठीक है। चौतारा कामायचा कौन सी लोकवाद्य परंपरा परंपरा से जुड़े हुए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है तत्वाद्य यंत्र से। नेक्स्ट है, क्षेत्रपाल राजस्थान की संस्कृति में एक महत्वपूर्ण पहलू रहा है। क्षेत्रपाल राजस्थान की संस्कृति में एक महत्वपूर्ण पहलू रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ग्राम देवता के रूप में। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट उनतीस नंबर प्रश्न है, नोहर तहसील हनुमानगढ़ में कौन सा प्रसिद्ध मेला लगते है लगता है? नोहर तहसील हनुमानगढ़ में कौन सा प्रसिद्ध मेला लगता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गोगा जी का मेला। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों तीस नंबर प्रश्न है, इसमें राजस्थान में कहाँ पर प्रसिद्ध मीनाकारी गहने बनाए जाते हैं? तो कहाँ पर प्रसिद्ध मीनाकारी गहने बनाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है जयपुर में। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकतीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान में लोकायुक्त का कार्यकाल होता है। तो दोस्तों राजस्थान में लोकायुक्त का कार्यकाल होता है तो कितना होता है? सही उत्तर हो जाएगा इसका वो है पाँच वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान में राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया था? तो दोस्तों राजस्थान में राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन है ये कब किया गया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों दो सन 2000 में। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है तैंतीस नंबर प्रश्न है, सही विकल्प चुनना है। तो यहाँ पे देखो दो अथवा दो से अधिक राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो जो संयुक्त लोक सेवा आयोग है उसके अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है जब राज्य दो या दो से अधिक हों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है भारत के राष्ट्रपति द्वारा इनकी नियुक्ति की जाती है। आगे देखिए सन उन्नीस सौ बावन के परिसीमन आयोग ने राजस्थान विधानसभा के सदस्य संख्या निर्धारित की थी। तो उन्नीस सौ बावन के अंदर दोस्तों राजस्थान विधानसभा में सदस्य संख्या कितनी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है 160। ठीक है, तो ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पंचायती राज का स्वर्ण जयंती समारोह आयोजित हुआ था, तो ये कब हुआ था? ये हुआ था 2 अक्टूबर 2009 को। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। छत्तीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान में ग्राम पंचायत के सरपंच, उप सरपंच तथा वार्ड पंच अपना त्याग पत्र किसे संबोधित करते हैं? तो दोस्तों सरपंच, उप सरपंच तथा वार्ड पंच अपना त्याग पत्र है वो किसे संबोधित करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है विकास अधिकारी को। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राज्य में प्रथम ग्राम न्यायालय की स्थापना कहाँ हुई? तो दोस्तों प्रथम ग्राम न्यायालय की स्थापना है वो कहाँ पर हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बस्सी के अंदर। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए अड़तीस नंबर प्रश्न, राजस्थान में कितनी लोकसभा की सीटें हैं? तो दोस्तों राजस्थान में कितनी लोकसभा की सीटें हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 25। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग में सामाजिक एवं आर्थिक लोकतंत्र को सुनिश्चित किया गया है? तो कौन से भाग में सामाजिक व आर्थिक लोकतंत्र को सुनिश्चित किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? वो है दोस्तों राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए दोस्तों, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे किस तिथि को लागू किया गया? तो दोस्तों मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे किस तिथि को लागू किया गया? राइट आंसर हो जाएगा इसको वह है 20 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से विषम चक्रीय यौगिक का उदाहरण कौन सा है? विषम चक्रीय यौगिक का उदाहरण कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है फ्यूरॉन। ठीक है, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए बयालीस नंबर प्रश्न है, चांदी के आभूषणों का लंबे समय पश्चात काला पड़ जाना प्रक्रिया है। चांदी के आभूषणों का लंबे समय पश्चात काला पड़ जाना प्रक्रिया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है रासायनिक। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, रासायनिक तत्व के अणु के संदर्भ में चुंबकीय क्वांटम संख्या का संबंध है। रासायनिक तत्व के अणु के संदर्भ में चुंबकीय क्वांटम संख्या का संबंध है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अमाप से। C number option right answer. आगे देखिए चौवालीस नंबर प्रश्न है, कॉपर सल्फेट के विलयन में कॉपर प्राप्त करने के लिए किस धातु का प्रयोग होता है? कॉपर सल्फेट के विलयन में कॉपर प्राप्त करने के लिए किस धातु का प्रयोग होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है लोहा। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रयोगशाला के उपकरण बनाने के लिए कौन सा कांच उपयोग में आता है? प्रयोगशाला के उपकरण बनाने के लिए कौन सा कांच उपयोग में आता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पायरेक्स कांच, ठीक है, पायरेक्स कांच, ए बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, इसमें देखो सर्च लाइट में कौन सा दर्पण प्रयुक्त करते हैं? तो सर्च लाइट में कौन सा दर्पण प्रयुक्त करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अवतल दर्पण, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए सैंतालीस नंबर प्रश्न है, एक मकान में दो बल्ब लगे हैं, उनमें से एक दूसरे से अधिक प्रकाश देता है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? एक मकान में दो बल्ब लगे हैं, उनमें से एक दूसरे से अधिक प्रकाश देता है, इनमें से कौन सा कथन दोस्तों सही है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है कम प्रकाश वाले बल्ब में रेजिडेंस अधिक है, ठीक है, यानी कि रेजिस्टेंस अधिक है कम प्रकाश वाले बल्ब में, तो इसका डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अड़तालीस नंबर प्रश्न है, वृहत मस्तिष्क कहते हैं, तो दोस्तों वृहत मस्तिष्क है वो किसको कहते हैं? तो सेरिब्रम को कहते हैं। नेक्स्ट है, इसमें देखो गोसिपियम किस पौधे का वैज्ञानिक नाम है? तो गोसिपियम किस पौधे का वैज्ञानिक नाम है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है कपास का। नेक्स्ट है, आगे देखिए ऊर्जा का कौन सा स्रोत सूर्य से संबंधित नहीं है? ऊर्जा का कौन सा स्रोत है सूर्य से संबंधित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है नाभिकीय ऊर्जा, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी तंत्र में उच्चतम पोषण स्तर प्राप्त है, पारिस्थितिकी तंत्र में उच्चतम पोषण स्तर प्राप्त है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सर्वाहारी को, ठीक है, तो C number option right answer. Next है, भोजन में विटामिन की कमी से होने वाला रोग है, भोजन में विटामिन की कमी से होने वाला जो रोग है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों बेरी बेरी, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? दोस्तों लार में टाइलिन एंजाइम पाया जाता है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए चौवन नंबर प्रश्न है, अवायवीय श्वसन की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो किसने की थी? तो दोस्तों कोट्सचेव ने की थी, कोट्सचेव ने की थी सर्वप्रथम खोज, ठीक है। नेक्स्ट है, तंबाकू का व्यसन किसके कारण होता है? तंबाकू का व्यसन है वो दोस्तों निकोटीन के कारण होता है, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, डीएनए के प्यूरिन सारक कौन से हैं? तो डीएनए के प्यूरिन सारक कौन से हैं? सही उत्तर हो जाएगा इसका वो है ए और जी, ठीक है। आगे देखिए, मानव में तत्व सॉरी मानव में त्वचा के रंग की वंशागति किसका उदाहरण है? मानव में त्वचा के रंग की वंशागति किसका उदाहरण है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है बहुजीनी वंशागति का, ठीक है, C number option right answer. Next है, थायमिन का दूसरा नाम है, दोस्तों थायमिन का जो दूसरा नाम है वो है विटामिन बी वन। आगे देखिए, डॉक्टर इयान विलमुट ने एकल कोशिका द्वारा डोली नामक मेमना किस वर्ष विकसित किया? यानी कि डोली नामक मेमना को किस वर्ष विकसित किया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों उन्नीस सौ सत्तानवे में। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है इंसुलिन। दोस्तों इंसुलिन रुधिर शर्करा को घटाती है, इंसुलिन है वो रुधिर शर्करा को घटाती है। D number option right answer. आगे देखो इकसठ नंबर प्रश्न है, प्रधानमंत्री जनधन योजना का शुभारंभ किस वर्ष किया गया? तो इसका सही उत्तर है वो है 2014 में। नेक्स्ट है, राजस्थानी भाषा का साहित्यिक अकादमी पुरस्कार 2019 किसे मिला? तो ये मिला दोस्तों राम स्वरूप किसान को। ठीक है, राजस्थानी भाषा का साहित्य पुरस्कार 2019 है वो किसको मिला? तो ये मिला राम स्वरूप किसान को। आगे देखिए दोस्तों, कचनार चौधरी का संबंध किस खेल से है? कचनार चौधरी का जो संबंध है वो किस खेल से है? तो ये है दोस्तों शॉटपुट से। नेक्स्ट है, राजस्थान के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? सही उत्तर हो जाएगा इसका वो है के राधाकृष्णन। नेक्स्ट है, फलकूबाई का संबंध है, तो दोस्तों फलकूबाई का जो संबंध है वो चरी नृत्य से है। आगे देखिए, मिनी माता रोग का कारण है, तो दोस्तों मिनी माता रोग का जो कारण है वो है पारा। ठीक है, पारा, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, ये मिनी माता रोग है, ये दोस्तों पानी की वजह से होता है, जो अशुद्ध पानी है उसकी वजह से होता है, जो अपन पीते हैं तब ये रोग होता है। देखो मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो सबसे बड़ा अंग है वो दोस्तों यकृत है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो अनुसूचियां कितनी हैं? तो बारह अनुसूचियां हैं। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। सिक्सटी नाइन नंबर प्रश्न है, किसी धन पर दो वर्ष का साधारण ब्याज एक सौ साठ रुपये है, यानी कि अस्सी रुपये, ठीक है, एक वर्ष का। उसी दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज है वो एक सौ चौंसठ हो जाएगा। तो दोस्तों सीधा सा है इसमें, तो यहाँ पे अस्सी है, यानी कि दस प्रतिशत ब्याज है ये, ठीक है। तो इसका आधा कितना हो जाएगा? इसका आधा हो जाएगा दोस्तों पाँच प्रतिशत, ठीक है। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि एक परसेंट आठ है, तो यहाँ पे देखिए दो दस है, इसका पहले दस प्रतिशत था तब ये अस्सी हो रहा था, और अब इसका आधा हो जाएगा यानी कि कितना पाँच, ठीक है, ये आप समझ में आ गया होगा। तो इसका राइट आंसर चार बटे अस्सी इंटू सौ, ठीक है, तो पाँच प्रतिशत आ जाएगा। आगे देखिए, अशोक ने अपने बारह वर्ष और चौदह वर्ष की आयु के अपने दोनों पुत्रों के लिए कुल पचास हजार रुपये की वसीयत इस प्रकार बांटी कि जब वे अठारह साल के हो जाएंगे तो उनको समान धनराशि प्राप्त होगी। यदि साधारण ब्याज की दर से पाँच प्रतिशत हो तो बड़े पुत्र का वर्तमान राशि में कितना हिस्सा है?
ठीक है, कुल राशि अपने पास कितनी है? पचास हज़ार। पहले बच्चे की आयु बारह वर्ष, दूसरे बच्चे की आयु चौदह वर्ष, ठीक है, अठारह वर्ष की आयु तक समय, यानी कि दोस्तों अठारह माइनस बारह बराबर छः, यानी कि अब ये बारह वर्ष का हो गया, ठीक है, अठारह में बाकी कितने हैं? तो छः वर्ष बाकी है, ठीक है, और इसको ये चौदह वर्ष का है, अभी बाकी कितने हैं? तो चार वर्ष बाकी है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखो सौ प्लस पाँच इंटू सिक्स, सौ प्लस पाँच इंटू सिक्स, ठीक है, पाँच परसेंट, यहाँ पे पाँच परसेंट दे रखा है ना, वो परसेंट ले रहा हूँ मैं यहाँ पे। सौ प्लस पाँच इंटू सिक्स बराबर सौ प्लस पाँच इंटू चार, ठीक है, यहाँ पे एक तरफ छः और एक तरफ है चार। अब दोस्तों यहाँ पे एक का एक सौ तीस परसेंट ए और बी का आ जाएगा एक सौ बीस परसेंट। अब दोस्तों आपस में इनको काट लो, यानी कि अनुपात निकाल लो, तो ए का आ जाएगा इसमें बारह और बी का आ जाएगा इसमें तेरह, ठीक है, दोनों का योग कितना हो गया पच्चीस। तो अपने को निकालना है बड़े पुत्र का, तो यानी कि तेरह बटे पच्चीस इंटू पचास हज़ार निकाल लो दोस्तों, काट लो, काटोगे तो छब्बीस हज़ार आ जाएंगे, तो सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। इकहत्तर नंबर प्रश्न है, एक वर्ग व समबाहु त्रिभुज एक परिमाप एक ही परिमाप के हैं। एक वर्ग व एक समबाहु त्रिभुज एक ही परिमाप के हैं। यदि वर्ग का विकर्ण बारह रूट दो सेमी लंबा हो तो त्रिभुज का क्षेत्रफल है, तो इसमें त्रिभुज का क्षेत्रफल है वो क्या होगा? तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ चित्र कौन सा बनेगा। चित्र बनेगा दोस्तों ये, ठीक है, ये बनेगा, ये है बारह रूट दो, ठीक है। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल अपने को निकालना है तो सबसे पहले अपने को वर्ग का विकर्ण निकालना पड़ेगा, जिसका सूत्र होता है रूट दो इंटू भुजा, ठीक है। फिर अपन इसका परिमाप निकालेंगे जिस, जिसका सूत्र होता है चार इंटू भुजा, ठीक है। फिर आगे दोस्तों अपने को इसमें समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, वो है चौंसठ रूट तीन, चौंसठ रूट तीन, सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये आप तीनों सूत्र लगा के इसको सोल्व कर लेना। आगे देखिए बेहतर नंबर प्रश्न है, सचिन ने एक रेडियो उसके मूल्य के तीन बटे चार में खरीदा तथा उसके मूल्य से बीस प्रतिशत अधिक में बेचा, इस प्रकार उसे कितने प्रतिशत का लाभ हुआ? तो दोस्तों आप सीधा सा सिंपल है, इसमें देखो यहाँ पे क्रय मूल्य अगर अपने को निकालना है तो सौ इंटू तीन बटा चार, ठीक है, तो कितना हो जाएगा पिचहत्तर, कितना हो जाएगा पिचहत्तर आ जाएगा दोस्तों। ये आ जाएगा अपने पास क्या क्रय मूल्य। विक्रय मूल्य कितना है तो दोस्तों यहाँ पे विक्रय मूल्य बीस प्रतिशत अधिक यानी कि एक सौ बीस रुपये का।
ठीक है, 120 माइनस पिचहत्तर अगर अपन करते हैं तो अपने पास कितने आ जाएंगे, पैंतालीस रुपये आ जाएंगे। और पैंतालीस बटे पिचहत्तर इंटू सौ कर लेंगे तो अपना राइट आंसर आ जाएगा साठ प्रतिशत। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, एक मोटरसाइकिल को बाईस हज़ार छः सौ रुपये में बेचने पर हेमंत को तेरह प्रतिशत की हानि होती है, ठीक है, उसे कुल कितने रुपए का लाभ हुआ? सॉरी, तेरह प्रतिशत का यहाँ पे क्या है, लाभ हुआ है, ठीक है। ये आपको इसमें देखना है कि हेमंत को तेरह प्रतिशत का क्या होता है, लाभ होता है, ठीक है, तो लाभ है, लाभ होता है तो उसे कुल कितने रुपए का लाभ हुआ? तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, माना कि क्रय मूल्य है वो अपना कितना है, एक्स है। अब देखो यहाँ पे एक्स इंटू तेरह प्रतिशत का लाभ हो रहा है तो एक्स इंटू एक सौ तेरह बटे सौ बराबर कितना हो जाएगा, तो दोस्तों इसमें बाईस हज़ार हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो बाईस, सॉरी, बाईस हज़ार छः सौ जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखो x बराबर क्या आ जाएगा, x बराबर अपना बीस हज़ार आ जाएगा, और बीस हज़ार आ गया अपना, इसको अपन काटे पीटेंगे तो अपने पास आ जाएगा बीस हज़ार, और बीस हज़ार को अपन किस में से घटाएंगे तो बाईस हज़ार छः सौ में से, तो छब्बीस सौ रुपये अपना इसमें राइट आंसर आ जाएगा। चौथा नंबर प्रश्न है, रमेश ने दो वस्तुएं कुल सोलह सौ रुपये में खरीदी, पहली पर उसने पच्चीस प्रतिशत का लाभ और दूसरी पर पच्चीस प्रतिशत की हानि पर बेचा। यदि दोनों वस्तुओं के विक्रय मूल्य समान हो तो पहली वस्तु का क्रय मूल्य क्या था? तो पहली वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो दोस्तों इसमें ये पूछा गया है। तो देखिए दोस्तों, एक वस्तु को तो सॉरी दो वस्तुएं हैं कुल सोलह रुपये में, सोलह सौ रुपये में खरीदी, यानी कि अगर अपन माने कि आठ सौ आठ सौ की थी तो वो गलत हो जाएगा, ठीक है, ये मत कर देना। यहाँ पे कुल मूल्य है वो कितना दे रखा है, सोलह सौ रुपये दे रखा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि पच्चीस प्रतिशत का लाभ, यानी कि ये कितने का हो जाएगा, एक सौ पच्चीस प्रतिशत का, ठीक है, ये हो जाएगा एक का, यानी कि रमेश का। दूसरी का दोस्तों यहाँ पे देखो, इसमें दूसरे को 25 प्रतिशत की हानि होती है तो ये कितने का हो जाएगा, पचहत्तर का। इनको अनुपात में काट लो तो ये कितने, तीन बार कट गया, और ये कितनी बार कट गया, पाँच बार, यानी कि अनुपात निकला दोस्तों पाँच अनुपात तीन, लेकिन ये दोस्तों उल्टे सुलटे हो जाएंगे, यानी कि तीन अनुपात पाँच हो जाएगा, ठीक है, और तीन अनुपात पाँच हो गया। अब अपने को यहाँ पे सोलह सौ रुपये दे रखा है, तो दोस्तों तीन बटे आठ इंटू पहले का निकाल रहे हैं अपन, तो ये सोलह सौ, ठीक है, ये कितनी बार कट गया, तो ये दो सौ बार कट गया, तो दो सौ इंटू तीन कितने होते हैं, छः सौ, तो इसका ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, ए बी सी एक त्रिभुज है, डी ई एफ क्रमशः भुजा बी सी सी ए ए बी के मध्य बिंदु है। त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज डी ई एफ के क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा? तो यहाँ पे दोस्तों ये त्रिभुज बनेगा, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये त्रिभुज बनेगा, ये तो बनेगा ए, ये बी और ये सी, ये बनेगा दोस्तों एफ, ये बनेगा ई और ये बनेगा इसमें डी, ठीक है। अब आप इसमें दोस्तों इनको काट पीट लीजिएगा, इसका चार अनुपात एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, सौ रुपये का धन दो वर्ष में आर प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से एक सौ इक्कीस रुपये हो जाता है, तो आर का मान है, तो यहाँ पे आर का मान है वो क्या होगा? तो दोस्तों दर यहाँ पे दे रखी है, ठीक है, सॉरी दर आपको यहाँ पे निकालनी है, तो दोस्तों निकालेंगे यहाँ पे एक सौ इक्कीस बटे सौ रूट के अंदर होगा ये, ठीक है। तो इसका, इसका राइट आंसर दस प्रतिशत ही हो जाएगा दोस्तों, बहुत ही सिंपल है, ये आप निकाल लेना इसको। देखो किसी वस्तु को दो सौ सत्तर रुपये में बेचने पर उतनी ही हानि होती है जितना वस्तु को दस प्रतिशत लाभ पर बेचने पर लाभ होता है, उस वस्तु का क्रय मूल्य है। तो दोस्तों उस वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो कितना होगा? तो देखो माना वस्तु के क्रय मूल्य एक्स रुपए है, विक्रय मूल्य कितना है दो सौ सत्तर, ठीक है, विक्रय मूल्य कितना है दो सौ सत्तर। तो इसमें हानि निकालनी है तो x minus दो सौ सत्तर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि x minus दो सौ सत्तर बटे एक, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है सत्ताईस सौ रुपये हो जाएगा दोस्तों, और इसमें तीन सौ रुपये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट, किसी वृत्त के व्यास में यदि 100 प्रतिशत की वृद्धि की जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? तो सीधा सा सिंपल सा है, इसमें 300 प्रतिशत की वृद्धि होगी, ठीक है, तो इसका C number option right answer. आगे देखिए दोस्तों उनचालीस सेवेंटी नाइन नंबर प्रश्न है, एक कमरा छः मीटर लंबा, पाँच मीटर चौड़ा और चार मीटर ऊंचा है, ठीक है, जिसमें एक दरवाज़ा है जो 2.5 मीटर ऊंचा तथा 1.2 मीटर चौड़ा है, एक खिड़की भी है जो एक मीटर ऊंची और एक मीटर चौड़ी है। इस कमरे की दीवारों को मंडवाने में कितने मीटर वॉलपेपर लगेगा? ठीक है, तो दोस्तों आपको इनका सबका मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, सबको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसमें आपको, ठीक है, आप सबको मल्टीप्लाई कीजिए और फिर इसका सीधा सा सिंपल सा है, शेष दीवारों का क्षेत्रफल अपने को निकाल देना। पहले तो दरवाजे व खिड़की का क्षेत्रफल निकल जाएगा, ठीक है, और कमरे की चारों दीवारों का क्षेत्रफल निकल जाएगा, उसके बाद में शेष बचे दीवारों का क्षेत्रफल अपने को यहाँ पे निकालना है, जो अपना निकल जाएगा, माइनस कर देना।
कमरे की दीवारों का क्षेत्रफल में से दरवाजे व खिड़की का क्षेत्रफल है वो माइनस कर देना, अपना राइट आंसर निकल के आ जाएगा। तो वो है दोस्तों चौरासी वर्ग मीटर आएगा, ठीक है। अस्सी तो आएगा इसमें, सॉरी अट्ठासी तो इसमें आएगा कौन सा, तो अट्ठासी वर्ग मीटर तो आएगा कमरे के चारों दीवारों का क्षेत्रफल, और दरवाजे व खिड़कियों का क्षेत्रफल आएगा दोस्तों चार वर्ग मीटर, ठीक है। तो इसमें से माइनस कर देना तो अपने पास चौरासी वर्ग मीटर बच जाएगा। नेक्स्ट है, एक वर्ग के रूप में मोड़ा गया तार चार सौ चौरासी वर्ग सेमी क्षेत्रफल घेरता है। यदि एक तार को इस वृत्त के रूप में मोड़ दिया जाए तो उसके द्वारा घेरा गया क्षेत्रफल होगा रूट, सॉरी यहाँ पे पाई बराबर बाईस बटा सात का प्रयोग करें, यानी कि यहाँ पे पाई का मान है वो बाईस बटा सात होता ही है, मान क्या करेंगे, ठीक है। अब देखो इसको आप कैसे सोल्व कर सकते हो, तो यहाँ पे क्षेत्रफल देखता दे रखा है चार सौ चौरासी वर्ग सेमी, ठीक है, परिमाप अपने को यहाँ पे दे नहीं रखा, ठीक है। अब देखो जब वर्त व वर्ग का परिमाप समान हो तो उनके क्षेत्रफलों के मध्य चौदह अनुपात ग्यारह का अनुपात होगा। कितने का होगा? चौदह अनुपात ग्यारह का अनुपात होगा। तो दोस्तों चौदह अनुपात ग्यारह समानुपात एक्स अनुपात चार सौ चौरासी, ठीक है। अब दोस्तों ग्यारह इंटू चौदह इंटू नौ सौ चौर नौ सौ चौरासी तो बराबर दोस्तों इसको अपन सोल्व करेंगे तो ये सीधा सा है, यहाँ पे x अपने को निकालना है तो x आ जाएगा दोस्तों इसमें कितना, छः सौ सोलह वर्ग सेमी, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। अब देखो एक की वर्त की एक वृत्त की परिधि व त्रिज्या का अंतर सैंतीस सेमी है, तो वृत्त का क्षेत्रफल है कितना है, वृत्त का क्षेत्रफल, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें एक सौ चौवन वर्ग सेमी। तो सीधा सा सिंपल है इसमें, देखो यहाँ पे परिधि एवं वृत्त की त्रिज्या का अंतर दे रखा है, ठीक है, यानी कि two pi r minus r बराबर सैंतीस दे रखा है, ठीक है। तो इसमें दोस्तों वही सूत्र लगेगा बाईस बटे सात इंटू सात इंटू सात, ठीक है, तो बाईस इंटू सात कितने होते हैं, एक सौ चौपन, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए एक समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई 24 मीटर और 10 मीटर है, तो समचतुर्भुज का परिमाप है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बावन मीटर, ठीक है। नेक्स्ट है, एक त्रिभुज की भुजाएं पाँच अनुपात चार अनुपात तीन के अनुपात में है, यदि त्रिभुज का परिमाप 24 सेंटीमीटर है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल है वो कितना होगा। तो दोस्तों त्रिभुज का क्षेत्रफल है वो क्या होगा, तो यहाँ पे सूत्र लगेगा दोस्तों क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो इंटू आधार इंटू ऊंचाई, ठीक है। जब तक अपने को आधार और इसकी ऊंचाई नहीं पता होगा तब तक अपन कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है। और दोस्तों इसकी जो सारी की सारी भुजाएं हैं वो भी अपने को पता होनी चाहिए कि कौन कौन सी भुजा कितने कितने की है, ठीक है, तभी अपन इसको सोल्व कर पाएंगे। तो इसमें दोस्तों इसकी भुजा आधार तो आ जाएगी आठ और ऊंचाई आ जाएगी छः, ठीक है। तो इसका राइट आंसर निकल के आ जाएगा वो है चौबीस वर्ग सेमी। आगे देखिए चौरासी नंबर प्रश्न, साधारण ब्याज की दर से कोई राशि दो वर्ष में इक्कीस सौ और पाँच वर्ष में दोस्तों बाईस सौ पचास हो जाती है, तो मूलधन तथा ब्याज दर ज्ञात कीजिए। तो सीधा सा है यहाँ पे दोस्तों इक्कीस सौ रुपये दो वर्ष में, तो यानी कि बाईस सौ पचास, पचास रुपये हो जाएंगे दोस्तों इसमें। तो इसका सीधा सा सिंपल है, पाँच प्रतिशत आएगा दोस्तों, अट्ठारह सौ। बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर होना चाहिए मेरे हिसाब से, और वही होगा दोस्तों इसका गलत आंसर, ठीक है। इसका आएगा दोस्तों दो हज़ार रुपये दो पॉइंट पाँच, ठीक है। इसमें अपने को क्या करना है कि पाँच वर्ष का जो मिश्रधन दे रखा है कितना, बाईस सौ पचास दे रखा है, तीन वर्ष का ब्याज है वो बाईस सौ पचास माइनस इक्कीस सौ कितना हो जाएगा, एक सौ पचास, ठीक है। अब दो वर्ष का ब्याज अपन अगर अपन निकालते हैं तो एक सौ पचास इंटू दो बटे तीन यानी कि सौ रुपये हो जाएगा। एक वर्ष का यहाँ पे पचास हो जाएगा। इक्कीस सौ माइनस सौ निकालेंगे अपन, ये पाँच वर्ष का ब्याज अपने को यहाँ पे दे रखा था, इक्कीस सौ माइनस सौ निकालेंगे अपन तो दो हज़ार बच जाएगा, तो दो हज़ार का दो पॉइंट पाँच प्रतिशत, तो इसका डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। अर्पित ने दो साहूकारों को कुल मिलाकर पच्चीस सौ रुपये उधार लिए। उसने एक ऋण पर आठ प्रतिशत तथा दूसरे ऋण पर छः प्रतिशत वार्षिक की दर से साधारण ब्याज दिया। यदि एक वर्ष में उसने ब्याज के रूप में कुल एक सौ अस्सी रुपये दिए तो आठ प्रतिशत वार्षिक दर से उस, उसने कितना उधार लिया था? तो कितना उधार लिया था, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे देखो औसत निकालना है अपने को, तो ब्याज इंटू सौ बटे मूलधन इंटू समय, यानी कि एक सौ अस्सी। यहाँ पे देखो एक सौ रुपये यहाँ पे ब्याज है एक सौ अस्सी दे रखा है प्रश्न में, ठीक है। यहाँ पे एक सौ अस्सी इंटू एक हजार बटे मूलधन कितना है पच्चीस सौ इंटू एक, काट लो दोस्तों आपस में, काटोगे तो अपना राइट आंसर निकल के आ जाएगा, वो है तीस प्रतिशत, सॉरी क्या निकल के आ जाएगा सात पॉइंट दो, ठीक है, कितना निकल के आ जाएगा, सात पॉइंट दो, ठीक है। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, वो है पंद्रह सौ, ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखो, साधारण ब्याज की दर से यदि कोई मूलधन पाँच वर्षों में मिश्रधन, पाँच वर्षों में मिश्रधन का हो तो ब्याज दर है। साधारण ब्याज की दर से कोई मूलधन पाँच वर्षों में मिश्रधन का हो तो ब्याज दर है, तो सही उत्तर हो जाएगा इसका, वो है इसमें तीस प्रतिशत, ठीक है। तो वही सूत्र लगेगा जो अभी मैंने आपको बताया था, तो तीन इंटू सौ बटे दो इंटू पाँच बराबर तीस प्रतिशत आ जाएगा। नेक्स्ट है सत्ताईस नंबर प्रश्न है, बारह प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से कौन सा धन पाँच वर्षों में चार सौ रुपये हो जाएगा? तो इसका सही उत्तर है वो है दोस्तों, देखो दर यहाँ पे बारह प्रतिशत दे रखी है, समय अपने को यहाँ पे पाँच वर्ष दे रखा है, ठीक है, और जो मिश्र धन अपने को यहाँ पे चार सौ रुपये दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों अपने को क्या करना है कि यहाँ पे बारह और पाँच वर्ष दे रखे हैं, बारह प्रतिशत और पाँच वर्ष, तो कुछ भी नहीं करना अपने को यहाँ पे, अपने को साठ प्रतिशत बराबर यानी कि सौ प्लस साठ, एक सौ साठ, ठीक है, बराबर चार सौ दे रखा है। तो एक प्रतिशत यानी कि चार सौ बटे एक सौ साठ इंटू सौ, ठीक है, तो बराबर कितना जाएगा दो सौ पचास, इसका राइट आंसर। आगे देखिए, सोना पानी से उन्नीस गुना भारी है, तांबा पानी से नौ गुना भारी है। सोने तथा पानी को किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि इस प्रकार मिश्र धातु से पंद्रह गुना भारी हो? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तीन अनुपात दो, ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे 89 नंबर प्रश्न, इसमें देखो यदि तीन संख्याएँ पाँच अनुपात सात अनुपात नौ में नौ के अनुपात में हो तथा उनका लघुत्तम समापवर्त्य बारह सौ साठ हो तो सबसे बड़ी संख्या है, तो यहाँ पे सबसे बड़ी जो संख्या है वो कौन सी हो जाएगी, तो वो है दोस्तों छत्तीस, ठीक है। आप लगा के देख लेना इसमें, इसका राइट आंसर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, डी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों आज थोड़ा कहीं जाना है तो इसकी वजह से मैं आपको डायरेक्ट लेके चलता हूँ, ठीक है, जो एक सौ और जो चौदह नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है, उसमें आपको मैं लेके चलता हूँ डायरेक्ट, क्योंकि दोस्तों आज कुछ काम है, कल वापस पूरा का पूरा मॉडल पेपर आ जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको ये जो मैथ के क्वेश्चन है वो छोड़ रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे 113 नंबर का क्वेश्चन देखिए, निम्न में से विसंगत चुनिए, तो विसंगत अपने को यहाँ पे चुनना है। तो देखो कंदा साबुन या कंगा है, कंगा साबुन तेल, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है शू पॉलिश, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए कंपाइलर एक हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को में ट्रांसलेट करता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है मशीन लैंग्वेज, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, इसमें देखो रिपूज होने वाले ऑप्टिकल स्टोरेज का टिपिकली प्रथमाक्षर क्या होता है? ऑप्टिकल स्टोरेज का टिपिकली प्रथमाक्षर क्या होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है आर डब्ल्यू, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है 116 नंबर प्रश्न है, इसमें देखो रिक्वेस्टेड डाटा पर सीधे जंप करने की डिवाइस की क्षमता है। रिक्वेस्टेड डाटा पर सीधे जंप करने की डिवाइस की क्षमता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है direct access, B number of option सही उत्तर। नेक्स्ट है एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का उदाहरण है, तो दोस्तों एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का उदाहरण है वो कौन सा है? तो security utility, C number option सही उत्तर। 18 नंबर का प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय भाषाएँ जैसी चीनी, जापानी, हिंदी की बाइनरी कोडिंग का वर्णन किसके वर्णन करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली योजना है, तो वो योजना कौन सी है? तो वो है दोस्तों यहाँ पे यूनिकोड, ठीक है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। 119 नंबर प्रश्न है, मैकिनटोश ऑपरेटिंग सिस्टम कंपनी का प्रोप्राइटरी उत्पाद है। मैकिनटोश ऑपरेटिंग सिस्टम कंपनी का प्रोप्राइटरी उत्पाद है, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों एप्पल, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट स्क्रीन सेवर है, तो स्क्रीन सेवर है वो क्या है? तो वो है दोस्तों यहाँ पे देखो इनमें से कोई नहीं है स्क्रीन सेवर, ठीक है, इनको पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। आगे देखिए दोस्तों, फाइल तथा फोल्डर को पुनः नामांकित करने की फंक्शन कुंजी है, तो वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों इसमें एफ टू। नेक्स्ट है, प्रयोक्ता दस्तावेज को जो नाम देता है उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं दोस्तों फाइल नेम। नेक्स्ट है, प्रिंट करने के लिए, प्रिंट करने के लिए कौन सा मेन्यू सिलेक्ट किया जाता है? तो कौन सा मेन्यू सेलेक्ट किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें ऑफिस बटन। नेक्स्ट है, एक्सेल में चयनित सेल्स फिल्टरिंग किया जाता है। एक्सेल में चयनित सेल्स फिल्टरिंग किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है control plus shift plus L. आगे देखिए 125 नंबर प्रश्न, एक्सेल में कौन सा फॉर्मूला रो डेटा को कॉलम या कॉलम डेटा को रो में दर्शाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है ट्रांसपोज, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, इसमें देखो एक प्रेजेंटेशन में स्लाइड को तुरंत करने के लिए प्रयुक्त विशेष इफेक्ट को कहते हैं। एक प्रेजेंटेशन में स्लाइड को तुरंत करने के लिए प्रयुक्त विशेष को, प्रयुक्त विशेष इफेक्ट को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है ट्रांजिशन, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। 127 नंबर प्रश्न है, इसमें देखो टेबल में रिकॉर्ड्स की सीरीज के रूप में इलेक्ट्रॉनिकली स्टोर्ड डाटा को एक कनेक्शन स्टोर्ड डाटा का एक कनेक्शन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है डाटाबेस, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, ईमेलों संदेशों के स्टोरेज एरिया को कहते हैं, ईमेल संदेशों के स्टोरेज एरिया को कहते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मेल बॉक्स। नेक्स्ट है, सच्चिदानंद में कौन सी संधि है? तो इसमें दोस्तों संधि कौन सी है? तो वह है व्यंजन संधि, ठीक है। नेक्स्ट है, इसमें देखो दिनानुदिन में समास होगा, तो इसमें कौन सा समास होगा? तो इसमें द्विगु समास होगा। नेक्स्ट है, किस शब्द में वी उपसर्ग नहीं है? तो वी उपसर्ग दोस्तों किसमें नहीं है? तो वह है वित्त में है, वो वी उपसर्ग नहीं है। नेक्स्ट है, हरितिमा शब्द में प्रत्यय है, तो हरितिमा शब्द में प्रत्यय है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इमा। नेक्स्ट, किस विकल्प के सभी शब्द पर्यायवाची नहीं है? तो किस विकल्प के सभी शब्द है वो पर्यायवाची नहीं है? पटु, निपुण, दबंग, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सुगम शब्द का विलोम है, तो सुगम शब्द का विलोम है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों अगम, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अभय उभय का समरूपी भिन्नार्थक है, अभय उभय का समरूपी भिन्नार्थक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कौन सा? भयहीन दोनों। नेक्स्ट है, निम्न को सॉरी निम्न में शुद्ध वाक्य बतलाइए, निम्न में शुद्ध वाक्य बतलाइए, तो यानी कि उन्नति के मार्ग में बाधाएं भी आती है, ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए एक सौ सैंतीस नंबर प्रश्न है, मर जानी मर जाने की इच्छा के लिए उपयुक्त शब्द है वो कौन सा है? वो है दोस्तों इसमें मुरमुरसा, ठीक है। नेक्स्ट है, चादर के बाहर पैर पसारना मुहावरे का अर्थ है, वो है आय से अधिक व्यय करना। नेक्स्ट है, सदाचारी के साथ बुरा बर्ताव करने का सदाचारी के साथ बुरा बर्ताव करने के अर्थ में प्रयुक्त कहावत है वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों नेकी और पुछ पुछ, ठीक है। नेक्स्ट है, इसमें देखो एडनोक शब्द के समानार्थक हिंदी पारिभाषिक शब्द है वो कौन सा है? वो है दोस्तों इसमें तदर्थ, ठीक है। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। ये अपने फिर इंग्लिश के क्वेश्चन आ गए जो फिर उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे एरर से संबंधित क्वेश्चन, फिर यहाँ पे एंटोनियम और सिनोनियम से संबंधित, फिर लास्ट में दोस्तों यहाँ पे जो मुहावरे और लोकोक्ति से संबंधित क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो दोस्तों कल अपना पूरा मॉडल पेपर आएगा, मॉडल पेपर नंबर 11। तो रोजाना मेरे साथ में चलते रहिए और रोजाना के रोजाना टेस्ट देते रहिए और बने रहिए दोस्तों Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।